इतिहास का एक ऐसा सांप जिसके चीख से Amazon के जंगल का जर्रा जर्रा थर थर कांपता था, जो सांप अपने शिकार को जकड़कर बड़ी ही बेदर्दी से अपना निवाला बना लेता था। दोस्तों, हम एनाकोंडा की बात नहीं कर रहे, क्योंकि ये सांप एनाकोंडा को भी अपना भोजन बना लेता था। हम बात कर रहे हैं धरती के दानव कहे जाने वाले सांप titanoboa की। दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Shekhar के Facts में। दोस्तों, आज हम धरती के एक ऐसे सांप के बारे में बात कर रहे हैं जिसके आगे ये तुम्हारे एनाकोंडा और अजगर बच्चे नजर आते हैं। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ titanoboa की। दोस्तों, आज से लगभग 6 करोड़ साल पहले जब पूरी पृथ्वी पर से डायनासोर का खात्मा हो गया, जिसके बाद हर छोटे मोटे जीव को बड़ी ही अच्छी तरह से फलने फूलने का मौका मिल गया। उन्हीं में से एक था titanoboa. titanoboa का ये नाम टाइटैनिक जहाज के ऊपर रखा गया है, जिसका मतलब होता है बहुत बड़ा। और दोस्तों, titanoboa सांपों की बोआ फैमिली से बिलोंग करता है। बोआ सांपों की उस नस्ल को कहा जाता था जो साइज में काफी विशाल हुआ करते थे। इसी तरह titanoboa भी अपने समय का काफी विशाल सांप हुआ करता था। उस वक्त इसके खौफ से जंगल का हर जानवर थर थर कांपता था, क्योंकि titanoboa अपने शिकार को इतनी गंदी और दर्दनाक मौत देता था जिसे सुनकर आपकी रूह कांप जाएंगी। जी हाँ, क्योंकि titanoboa जब भी शिकार की पोजीशन में होता तब ये खुद को कहीं छुपा लेता था और फिर जैसे ही कोई जानवर इसके नजदीक आता ये तुरंत उस पर जानलेवा हमला कर देता और उसे जकड़कर साबुत मतलब कि सग्गा ही निकल जाता। साइज में बड़े होने के कारण ये किसी भी जानवर को पल भर में अपनी खुराक बना लेते थे। उदाहरण के लिए ये एक ही पल में जंगली भैंसे को अपना शिकार बनाने की ताकत रखता था। जंगली भैंसे के साथ साथ हिरन, गेंडे, सुअर, छोटे मोटे बंदर और सभी तरह के जंगली जानवर इस सांप का मुख्य भोजन हुआ करते थे। दोस्तों, अगर इस सांप के लंबाई की बात करें तो इसकी लंबाई 13 मीटर हुआ करती थी और वजन लगभग 1500 किलोग्राम, मतलब एनाकोंडा से दुगना और पाइथन से चौगुना। दोस्तों, ये सांप 6 करोड़ साल पहले इस धरती पर मौजूद था और आज भी मौजूद है, लेकिन इस हालत में। दोस्तों, आखिर क्या हुआ था जो ये जानवर अपने अस्तित्व को नहीं बचा पाया? क्या ये भी डायनासोर की तरह किसी एस्टेरॉइड की वजह से विलुप्त हो गए? तो दोस्तों, इन सवालों पर साइंटिस्टों का एक ही कहना है और वो है क्लाइमेट चेंज। जी हाँ, जब डायनासोर के वक्त धरती से जो एस्टेरॉइड टकराया था उसकी वजह से धरती का तापमान गर्म हो गया था, जो कुछ हजार सालों तक अपनी उसी हालत में रहा, जो विशालकाय जीवों के लिए बहुत ही सही था। उन्हीं में एक था titanoboa, जो Amazon के जंगल में काफी फल फूल रहा था, लेकिन समय के साथ साथ धरती का एनवायरनमेंट ठंडा होते चला गया, जो titanoboa के लिए मुसीबत की निशानी थी। और फाइनली एनवायरनमेंट इस कदर ठंडा हो गया कि titanoboa को जिस तरह का एनवायरनमेंट चाहिए था वो उसे ना मिल सका और बाकी जानवरों की तरह ये विशाल जानवर भी विलुप्त हो गया। वैसे दोस्तों, क्या होता अगर titanoboa आज हमारे बीच मौजूद होता? comment में जरूर बताना। और हाँ दोस्तों, कुछ ही दिनों पहले हमारे इंडिया में भी एक ऐसे विशालकाय सांप का फॉसिल मिला है जिसके आगे ये तुम्हारा titanoboa भी चिल्लर नजर आता है। उस सांप के बारे में भी जानेंगे लेकिन किसी और वीडियो में। तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में।